सर स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आईए हम आपको आज स्कूली सर्ड की कटिंग दिखा रहे हैं यह हमारे दो पल्ला है यह प्राइबेट स्कूल की है सर्ड की कटिंग हम आपको दिखाएंगे इस प्रकार से अच्छी तरीके से बिछा लेंगे अब यह नीचे वाली मार्किंग हम इस प्रकार से खीच लेंगे सुधी बिरकुल और इधर यह हमारे जो काज पट्टी है इसको हम देड़ हिंची यह देड़ हिंची की हमारी फंटी है देड़ हिंची के इस प्रकार से मार्किंग खीच लेंगे अब हम लंबाई सर्ड की बता दे देते हैं 26 हिंच हमारी लंबाई है सर्ड की तो इसको 27 हिंच पे निशान लगा लेंगे इस प्रकार से और देड़ हिंची पे निशान लगा लेंगे और फिर 8 हिंची पे निशान लगा लेंगे कि वी 32 हिंच हमारा सीना है्ट यह हमारी लंबाई है 27,5 इंच हम ने इसहाब से लगा लिया है और आठ इंची सीना आर्च को 22 इशान लोजिंग किरा दिया इसी प्रकार से इधर हम निशान लगा लेंगे इस प्रकार से तीनों मारी के अच्छी तरीके से बराबर सुध्धी कर लेंगे हम अब हम कालर का निशान लगाएंगे धाई इंच पर इधर गालेंगे और इसको भी अच्छी तरीके से हम गुलाई कर देंगे अब हम कंधी का निशान लगाएंगे, कंधी हमारी है 16 इंच, तो इसको 8.5 इंच पे हम इस प्रकार से निशान लगा लेंगे, यहाँ पर भी हम 8.5 इस प्रकार से निशान लगा लेंगे, फिर हम 32 इंच मारा सिना है, इसको पौने 10, पौने 10 यानि 10 से दो सूद कम रखेंगे, क्योंकि 9 से हम सवा 9, यह तयार हम सट रखेंगे, इसी प्रकार से इधर भी हम पौने 10 का निशान लगा लेंगे, वो बीच में सवा 9, यानि 9 से दो सूद ज़्यादा, बीच भी निशान लगा लेंगे, इस प्रकार से मार्किंग अच्छे तरीके से कर लेंगे, अब जो हमने 10.5 हिंची की मार्किंग की हुई थी, उपर से, इसलिए की थी, क्योंकि यह कंधी डाउन करने में, काम आत्या है, और इसको फिर इधर भी हम, सवा 1 इंच, और इस प्रकार से हम, अस्तिन की गुलाई कर लेंगे, और इसको अब हम कट कर लेंगे, इसी प्रकार से अच्छी तरीके से, झास व स cherryजे से, और इस मुझा कर ले ay, मोयदो असा जब हम से, ईसको फित्स अशुरी के समें गरें यह, कि वाल में देधर बंकल, याथ। और इसको आप लेंगे, उन बस्तिन की प्रकार से, अजस्तिन की नहाईए किर है, झाल झाल अब हम आपको अस्तीन की कटिंग बताएंगे यहां पर हम आधा इंच के निसान लगा लेंगे यहां से लंबाई हमारी अस्तीन की 22 इंच है तो इस परकार से यहां 21 इंच पर हम निसान लगा लेंगे कफर जाएगा तो हमारा 22 इंच हो जाएगा तयार यहां पर हम पांच इंची निसान लगा लेंगे और यहाँ पे दो इंच हम मार्जन कर देंगे और यहाँ पे आठ हिंची इस प्रकार से निशान लगा लेंगे अब इसको क्रास फंटिक के माध्यम से इस प्रकार क्रास कर देंगे और इसको भी हम कटिंग कर लेंगे यह हमारा पाचिंची है वो हमारा आठिंची है जो हमारा आठिंची है थायं यप भी है वी जूव सांगः थायños पीव・ंवारा आजी है वी दो सी का पिता हम भी करी को दो हमारा आठिंची अज़किंट मच्त हैं अइए प्स करना आठिंची है अब अस्तीर में चाक př 지나 Lord Conley के बारे में बताएंगे चाक पटिजिस में बनाई जाती है इसको दो हींसों में इस परकार से बराबर कर लेंगे और बराबर करने के बाद में अच्छी तरीके से इसको हम एक हिसे में लमसम पौने 5 या 5 इंच पे इस प्रकार से कटिंग कर देंगे हम आपको दिखाया दे रहे हैं यह हमारी पौने 5 इंच पे है अब हम बैक परला की कटिंग आपको बताएंगे बैक परला अच्छी तरीके से बिखा लेंगे अब इसको बिखाने के बाद में इस पे हम सामना रख लेंगे अपना इस प्रकार से सड को हम सामना जो है आधा इंच अपनी तरफ निकाल लेंगे इस परकार से आधा इंच दोनों तरफ क्योंकि सड जो है सामना हमारा आधा इंच अपनी तरफ जादा होता है अब यहां पे हम इस परकार से पनी तीन इंच पे निसान लगा देंगे और यहां पे हम धाइ इंच का निसान इस परकार से लगा लेंगे और इसको हम क्रॉस कर देंगे इस प्रकार से फिंटी के यह हमारा क्रॉस हो चुका है अब हम कंधी का निशान लगाएंगे जो हमने 8.5 इंच पे लगाया था पहले इसकी मार्किंग कर लेते हैं अब हम कंदी का निशान लगाएंगे साड़े आठ इंची पे और यहां से हम पहले तीन इंची पे निशान लगा लेंगे और यहां पे धा इंची जो हमारी कॉलर पड़ेगी इसको हम गोल कर देंगे अब हम कंदी का निशान लगाएंगे साड़े आठ और यहां पर भी साड़े आठ का निशान लगा लेंगे और इसको हम इस प्रकार से मार्किंग कर लेंगे और इसको भी अब हम बैक पल्ला को भी कट कर देंगे अब इस इस सड़ को हम ओपिन की कटिंग आपको बताएंगे किस प्रकार से ओपिन कटिंग करते हैं इसको लमसम हम धाई इंच से इस प्रकार से अच्छी तरीके से राउंडिंग कर लेंगे यह हमारी ओपन सेड की कटिंग इस प्रकार से कर लेते हूं यहां पर गुठका हम इस प्रकार से उठा लेंगे अब हम नोगदार त्योरा की कटिंग करेंगे इसको हम इस प्रकार से अच्छी तरीके से इस प्रकार से मोड़े लेंगे जो सुधा हिसा है वो हम उपर की तरफ रखेंगे और जो हमारा तिर्चा है नोगदार इसको नोगदार हम नीचे कर देंगे इसी प्रकार से इस पर हम अपना बैक पर ला रखेंगे अब इसे आप से इस पर हम कटिंग कर लेंगे अब इसके बाद में हम इस परकार से इसको हम नोकदर त्योरा को कट कर लेंगे बहुत आसान है काटने में कोई टेंशन नहीं होती है काटने का तरीका ही अलग अलग होता है चीज वही उसी परकार से बन कर तयार होगी यह हमारा तेवरा की कटिंग हो चुकी है इसी परकार से कटिंग आप अच्छी तरीके से कर सकते हैं